Good morning friends, currency pre market analysis पे आप सभी का स्वागत है। आज है 12 सितंबर 2023 मंगलवार के दिन। आइए देखते हैं कि कल करेंसी पेयर्स में क्या-क्या एक्टिविटीज हुआ है और यहाँ से हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। उसके लिए चार्ट पे चलते हैं। DOLLARINDEX अभी है 104.55। कल के दिन अच्छा खासा सॉफ्टनेस देखा गया on DOLLARINDEX from 105.05 levels to 104.50 levels. इसका मेन कॉन्ट्रीब्यूशंस है डॉलर सीएनएच। डॉलर सीएनएच में चाइनीज PBoC ने अच्छा खासा इंटरवीन किया from your 7.3656 levels, gap down opened and brought it down to 7.30 levels. The sharp, the strong intervention by PBoC, uh, is the main contributions for dollar index softness. That being the case, यहाँ से हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं? वैसे भी आपका जो ऊपर का लेवल का DOLLARINDEX है, ऊपर का लेवल मीन्स 105 point your 5070 levels is expected to act as a strong resistance level. So इस लेवल पे तो आपका रेजिस्टेंस आना ही है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि और भी ज़्यादा सॉफ्टनेस का कोई एज ऑफ नाउ इंडिकेशंस है। इस, इस टाइप का कोई इंडिकेशंस एज ऑफ नाउ है नहीं जब तक ये ट्रेंड लाइन सपोर्ट के ऊपर प्राइस एक्शंस बैठे हुए हैं as far as the daily chart is concerned. इसको सॉफ्ट होना है तो इस ट्रेंड लाइन के नीचे आना पड़ेगा और डेली आरएसआई आल्सो अबव 60 से बिलो 60 में आना पड़ेगा, जो करंटली 61.29 पे है। डॉलर रुपी कल अच्छा खासा रुपी अप्रिशिएट किया था टू 82.83, लेकिन वहीं से बाउंस बैक करके ऊपर चला गया था आपका 83.03 में, and currently the dollar rupee is at your just second 82.97। So rupee में यहाँ पे वॉलेटिलिटी बरकरार रहेगा क्योंकि क्लैरिटी है नहीं कौन जीतेगा कौन हारेगा, मीन्स कितना स्ट्रिक्टली 83.20 83.40 का जो रेजिस्टेंस जोन है उसको डिफेंड किया जाएगा या छोड़ दिया जाएगा। That bit of information is missing from the market and उसी जो बिट ऑफ इंफॉर्मेशन मिसिंग है उसको फाइंड आउट करने के लिए बार-बार इस लेवल पे आके टेस्ट करना चाहिए प्राइस एक्शंस को।
एंड कल का जो प्राइस एक्शंस का जो सपोर्ट लेवल है 82.83 जो है प्रीवियस जो जोन था 82 40 50 से 82.8085 का रेंज के टॉप पॉइंट पे आके सपोर्ट लेके बाउंस बैक किया। सो, अभी हमें थोड़ा सा मीन्स अगर आपका 8250 के आसपास मे बी 8240 से 8260 के बीच में कुछ प्राइस एक्शंस मिलता है आने वाले दिनों में तो हमें देखना है क्या यहाँ पे हम लॉन्ग बिल्डअप कर सकते हैं या नहीं। जीबीपी डॉलर जीबीपी डॉलर लो से बाउंस बैक करने का प्रयास कर रहा है, जो सपोर्ट लेवल है आपका 1.2430 से 1.2450 उसी में सपोर्ट लेके ऊपर जाने का प्रयास कर रहा है। जो आपका एट सितंबर का जो हाई है उसके ऊपर सस्टेन करने का प्रयास कर रहा है। लेकिन यहाँ पे देखने वाला बात, कल का भी जो कैंडल है वहाँ पे अपर लेवल पे प्राइस रिजेक्शन है। That means although the price is trying to bounce back, लेकिन ऊपर लेवल पे सेलर्स आर डिफेंडिंग। सो यहाँ पे अभी देखिए इतना सेल ऑफ के बाद दो ग्रीन कैंडल, एक मेनली मंडे का ग्रीन कैंडल, आज का तो स्टार्ट ऑफ द डे है, पूरा दिन पड़ा हुआ है। तो ये पहले ग्रीन कैंडल पे बाई नहीं करना है, पहले हमें एक रेड कैंडल चाहिए, आज के दिन हो या वेडनेसडे को हो या थर्सडे को हो। उसके बाद उस रेड कैंडल के हाई के ऊपर जाएगा तो एक डब्ल्यू पैटर्न आ सकता है, which may take the dollar rupee GBP dollar higher. GBP INR में भी कंसोलिडेटिंग एट सपोर्ट लेवल 103.50 में। सो पहले ग्रीन कैंडल्स में लॉन्ग बिल्डअप नहीं करना है, एक रेड कैंडल, एक या कपल ऑफ रेड कैंडल्स आने देते हैं, उसके बाद उस रेड कैंडल के हाई के ऊपर लॉन्ग बिल्डअप हम कर सकते हैं। यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि जूम करके ऊपर की तरफ जाएगा, इंडिकेशंस चाहिए, मार्केट इंडिकेशंस की यहाँ पे बाउंस बैक कर रहा है। यूरो डॉलर सिमिलरली आपका ये जो 1.07 पे सपोर्ट लेके ऊपर जाने का प्रयास कर रहा है, जैसे कि हमारा वीकली एनालिसिस था, ये फ्राइडे का जो कैंडल है इसके हाई के ऊपर ऊपर की तरफ जाने का प्रयास कर सकता है। एंड उसी का जो मंडे में हमने देखा एक स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल बनाया हुआ है। पहला प्राइस एक्शन क्या है, अभी दूसरा प्राइस एक्शन क्या है, अभी हमें एक रेड कैंडल चाहिए, एक या ग्रुप ऑफ रेड कैंडल चाहिए छोटे छोटे, उसके बाद उसके हाई के ऊपर लॉन्ग बिल्डअप कर सकते हैं। ऐसे भी यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस है, उस ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस के ऊपर भी क्लोज देना चाहिए। सिमिलरली यूरो आईएनआर यहाँ पर भी बेस आउट करने का प्रयास कर रहा है, लेकिन जब तक ये ट्रेंड लाइन के ऊपर नहीं जाता है हमें प्राइस एक्शंस को फॉलो करना है। डॉलर येन पे कल हमारा एक एनालिसिस बनाया था जहाँ पे ये ट्रेंड लाइन के नीचे स्ट्रॉन्ग क्लोज देना था एंड फॉलो थ्रू देना था, उसके बाद ही एक ट्रेंडेड मूव हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। कल ये ट्रेंड लाइन सपोर्ट पे टच करके फिर ऊपर जाके क्लोज दिया, यानी हम जो कैंडल चाहते हैं वैसा कैंडल फॉर्म हुआ नहीं है। हमें इंतजार रहेगा strong close below this trend line and follow through. उसके बाद ही हमारा जो कैलकुलेशन है, जो कल के वीडियो पे डॉलर येन के स्पेशल एनालिसिस हमने बनाया है, वो उसके रिजल्ट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सिमिलरली येन आईएनआर पे भी आपका ये जो ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस है उसके ऊपर स्ट्रॉन्ग क्लोज नहीं दिया है। अभी हमें इंतजार रहेगा स्ट्रॉन्ग क्लोज का, उसके बाद ही बाई के लिए हमारा मीन्स प्रयास हो सकता है। डॉलर कैंडी, डॉलर कैंडी में कल एक अच्छा खासा वीकनेस देखा गया एंड अभी है 1.3572। यहाँ पे आप ब्रॉडर रेंज देखोगे तो क्या दिख रहा है, यहाँ पे रेजिस्टेंस था नीचे आया, यहाँ पे रेजिस्टेंस था 1.3650 पे, फिर नीचे आया, फिर यहाँ पे रेजिस्टेंस लेके हल्का सा नीचे आया, फिर यहाँ पे लेकिन रेजिस्टेंस नहीं दिया, ब्रेकआउट ऊपर की तरफ करने का प्रयास किया लेकिन फेल हुआ। This is considered as a false breakout on the higher side. That being the case, if it is a false breakout, then in such a case, dollar candy may sharply move down, means candy may appreciate towards 1.32. उसके लिए पहले हमारा टारगेट होगा 1.3480, देन आपका 1.3400, देन आपका 1.3200। क्या इस लेवल पे इस हिसाब से कैंडी अप्रिशिएट करता है या नहीं, हमें देखना पड़ेगा। ऑसी डॉलर अच्छा खासा बाउंस बैक किया है एट द बॉटम, बॉटम पे कंसोलिडेशन के बाद कल एक स्ट्रॉन्ग कैंडल बना हुआ है। अभी यहाँ पे जो जोन ऑफ कंफ्यूजन है, काफी प्राइस एक्शंस कर रहा था टिल 65.20 तक, इस जोन को क्लियर करना है। लेकिन इस जोन को क्लियर करने के बाद भी इमीडिएटली एक रेजिस्टेंस आएगा, that is your that is your this level 0.6570। इस लेवल पे आपका रेजिस्टेंस क्लियर करने के बाद ही ऊपर की तरफ हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सो यहाँ पे कंसोलिडेशन बरकरार रहेगा, शार्प अप मूव देख नहीं रहे। Dollar CNH already we have discussed कल अच्छा खासा strong intervention from PBoC, so they are determined not to allow CNH to depreciate heavily. US ten year treasury से पहले ब्रेंट क्रूड में आते, ब्रेंट क्रूड आपका है 790.66। यहाँ पे जो वीकली चार्ट है उसी का प्रयास हो रहा है। वीकली चार्ट पे मीन्स यहाँ पे कंसोलिडेट करके अगर ऊपर जाता है, there are higher possibilities. Brent crude में टेस्ट 105 से 106, सो उसी के तरफ डेली चार्ट में प्राइस कंसोलिडेशन दिख रहा है। अभी ये कंसोलिडेशन के बाद जैसे बाहर ऊपर की तरफ जाएगा तो एक स्ट्रॉन्ग अप मूव हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं।
US 10 year treasury 4.288 कल से थोड़ा सा स्ट्रॉन्गर दिख रहा है, तो होने देते हैं प्राइस एक्शंस को, कुछ कर नहीं सकते। कर नहीं सकते का मतलब मीन्स अभी भी इंटरेस्ट रेट कट का कोई नज़दीक नहीं है। अभी सामने सीपीआई डेटा है followed by FOMC rate decisions, all these things we need to data driven, basically data driven के एक डेटा आएगा स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, दूसरा डेटा आएगा हल्का सा वीक होगा, एक गवर्नर आएँगे कुछ बोलेंगे हॉकिश टोन्स बोलेंगे, दूसरा गवर्नर आएँगे कुछ डोविश टोन्स बोलेंगे, मीन्स यहाँ पे मीन्स दोनों तरफ मूवमेंट होता रहेगा। ये कब होता है? जब किसी का हवा नहीं होता है कि क्या होने वाला है। सो अल्टीमेटली किसको पता है क्या होगा, only the time will tell क्या कब क्या होने वाला है। सो, हमें टाइम को फॉलो करना है rather than following all these means data and comments. US two year treasury at 4.986 ये भी कंसोलिडेट करते हैं, कर रहा है, इसको भी कंसोलिडेशन में फेज से पास थ्रू करने देते हैं and let's wait for the time. So currency pre market analysis अभी के लिए इतना ही। आशा करता हूँ ये प्रेजेंटेशन आपको अच्छा लगा होगा। If so like कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए हमारे friends. Thank you and have a great day ahead.